क्या आप अपने फोटोस में लाइव इफेक्ट डालना चाहते हैं अगर हां तो यह वीडियो देखते रहें नमस्कार दोस्तो मेरा नाम इश्याद और आप देखेंगे टेक्नलिस और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे जो फोटोस उनमें हम लाइव सब्सक्राइब करें टेक्नलिस यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दोबाए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आप करना में पिक्सल लूप और यहां पर इस आप में आपको मिल जाता है एक डेमो प्रोजेक्ट और उसी डेमो प्रोजेक्ट पर आ यहां पर इस चीज को फिक्स करने के लिए हम यूज करेंगे आंकर्स को तो हम पहले वीडियो को पॉस कर देते हैं और हम जिस सब्जेक्ट में वाटरफॉल के साइड में बाउंडरी पे आंकर्स पॉइंट कर देंगे तो इसकी इससे क्या होगा कि जो सॉफ्वेर का जो AI ह यहां पर आप देख सकते कि सिर्फ वाटरफॉल ही अनिमेट हो रहा है बाकी बैग्राउंड नहीं हो रहा है जो दूसरो ऑप्शन है वह है स्पीड एन इसकी मदद से आप जो वाटरफॉल की स्पीड है वह अजस्ट कर सकते हैं तो आप जितनी कम रखोगे उतना यह वाट अगर आपको कुछ जो फ्रीज एडिया जिसमें अनिमेशन काम नहीं कर रही है उन्हें आप अनिमेशन डाल सकते हैं नेक्स्ट जो ऑप्शन मिलता है वह है लूप और इसकी मदद से आप अपनी अनिमेशन की स्टाइल को अजस्ट कर सकते हैं ब्लेंड बूमरांग सर्कु कि आप कोई भी चूज कर सकते हो और जैसे आप किसी टैंपलेट को चूज करते हो तो आपकी आर्टिफिशल इंटेलिजेंस ऑटमेटिकली उस पिच्टर में स्काई को डिटरमाइन करके स्काई को रिप्लेस कर देती है नेक्स जो फीचर आपको मिलता है वह है इसमें अच्छा लग रहा है मेरी इमेज पर अभी मुझे यह बटरफले अपनी इमेज पर नहीं चाहिए बटरफलाई के अलवा आपको बहुत सारे अधर अलिमेंट्स भी मिल जाते हैं यह सारे अलिमेंट्स लाइव एलिमेंट्स हैं तो आप अपनी फोटो में आड़ कीजिए आपकी फोटो और अच्छी हो जाएगी अलवा आपको कुछ ऑरले मिलते हैं यहां पर बहुत सारे ओवर लेज है यहां पर आपको जो प्री डिफाइन लुदंप में बहुत सारे ओवरलेज मिल जाते हैं जैसे बारिश बटरफलाई ब्लॉसम या कुछ जिए मैं अर वर्ल करने के लिए यहाँ पे आप वीडियो को वीडियो में कर सकती है यह पूर्ज पर आप उन्हें sebagai i is of के लिए भी convert कर सकते हो उसी के नीचे आपको मिल जाता है size options आप original size में export करना चाहते है या 16 is to 9 या 1 is to 1 या और भी बहुत सारी sizes है जो आप choose करके उसी size में export कर सकते है अपने वीडियो और उसके नीचे आपको मिल जाता है duration का tab आप अपनी वीडियो की duration को adjust कर सकते हैं पर मैं नौर्मल ये अपनी वीडियो को 6 seconds तक ही export करता हूं duration के नीचे आपको मिलता quality bar quality adjust करने के लिए तो यहां पर जो default quality है settings adjust करने के बाद अपनी वीडियो को export कर सकता हूं exporting के लिए थोड़ा time लगेगा है यह आपके device पर depend करता है कि कितना time लगेगा जैसे वीडियो export हो जाएगी वो आपकी gallery में save हो जाएगी और आप उस वीडियो को access कर पाऊगे अपनी gallery से और वीडियो export होने के बाद आपको क वीडियो में ऐसे tutorial चीए तो आप comment section में मुझे बता सकते हैं और subscribe करना ना भूले मेरे चानल टेक्नल लिस्ट को क्यों कि मैं हर अपते तीन वीडियो सिलाता रहता हूं जय हैं वंदे मात्रम